हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Naveen Dahiya यूट्यूब चैनल में। आज हम देखेंगे B.Ed 2nd year का, B.Ed 2nd year का सिलेबस आज हम देखेंगे और जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके होंगे वो मार्क कराऊंगी मैं। तो ये है आपका B.Ed 2nd year CBLU का, ठीक है, क्योंकि CBLU की आज डेट डेट शीट आ चुकी है, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो डेट शीट आप देख सकते हो। 26 से कुछ 24 से 25, 26, 23 इस तरीके से आपके पेपर स्टार्ट है। मोस्टली आपके 24, ठीक है, 26 ऐसे पेपर आपके स्टार्ट है, क्योंकि ये आपके रीअपियर के भी हैं और रेगुलर के भी हैं, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर दोनों के हैं। तो आज हम स्टार्ट करेंगे सेकंड ईयर की और नेक्स्ट वीडियो में आपको करा दूंगी फर्स्ट ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो चलिए आज हम सिर्फ डिस्कस करेंगे CBLU का ये सिलेबस है आपका और ये अपडेटेड सिलेबस है। इसमें आपको सेकंड ईयर में क्या-क्या देखने को मिलेगा। Knowledge and curriculum 100 marks का है, Learning and teaching 100 marks का है, उसके बाद Assessment for learning ये 50 का है, Creating an inclusive school ये आपका 50 का है, और environmental education, school leadership and management ये हैं आपके, अ, 50 मार्क्स के, ठीक है। तो अगर आपने अपडेटेड सिलेबस नहीं देखा, पुराने वाला सिलेबस देखा है आपने, तो उसको छोड़ के नए वाले सिलेबस पर आप आइए, क्योंकि आपका जो नया सिलेबस है, अभी जो आपने अ, अभी जो आपने एडमिशन ले रखा है वो आपके नए सेशन के अकॉर्डिंग आपके एग्ज़ाम होंगे, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये है आपका Knowledge and curriculum का फर्स्ट कोर्स, ठीक है, फर्स्ट पेपर है आपका। और ये आपके मतलब नॉर्मली जो पेपर होते हैं ना वो 3 घंटे के होते हैं, जिसमें 80 मार्क्स आपके थ्योरी के होते हैं, 20 आपके इंटरनल होते हैं, टोटल आपके होते हैं 100 मार्क्स के। तो चलिए वो तो आपके इंस्ट्रक्शंस आपके क्वेश्चन पेपर पर देखी जाएंगे। तो यहाँ पर जो फर्स्ट यूनिट है आपकी कंस्ट्रक्शंस ऑफ नॉलेज, तो यहाँ पर जो आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनेगा सोर्सेस ऑफ नॉलेज, उसके बाद types of knowledge and last है contribution of the teacher in assimilation and disassimilation of information and knowledge. ये 3 क्वेश्चन आप फर्स्ट यूनिट से कर लीजिए, यहीं से आपको 16 मार्क के क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। सिर्फ लास्ट के 3 क्वेश्चन आपको करने हैं, ठीक है, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ 3 है और यही से आपके 2 क्वेश्चन मिलेंगे 16 मार्क के, तो लास्ट के 3 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, 3 आपको करने हैं। उसके बाद है सेकेंड यूनिट में local and university, concrete and absolute, ये आपके, अ, इम्पोर्टेंट है। इसमें आपको बताना है different facts of knowledge and relationship such as, तो लोकल एंड यूनिवर्सिटी में बताना है, कॉन्क्रीट एंड एब्सोल्यूट में बताना है। ये बिल्कुल सेम ऐसा ही है जैसा अदर यूनिवर्सिटीज़ में, जैसे CRSU Mdu में मैंने आपको बताया था ना सेकंड यूनिट, ऐसे ही है ये। उसके बाद है आपकी एपिस्टेमोलॉजी ऑफ इंडियन फिलोसफीज, जिसमें सांख्य एंड वेदांता है, और एपिस्टेमोलॉजी ऑफ वेस्टर्न फिलोसफी जिसमें आइडलिज्म, नेचुरलिज्म एंड पैरागमाटिज्म, ये आपके इम्पोर्टेंट हैं यहाँ से, ठीक है। सेकेंड यूनिट बिल्कुल सेम ही है आपकी, तो लास्ट ये कर लीजिए आप, तो यहाँ से भी 16 मार्क के क्वेश्चन आपके बन जाएंगे, ठीक है।
उसके बाद थर्ड यूनिट है आपकी, तो थर्ड यूनिट है आपकी करिकुलम डेवलपमेंट के ऊपर। यहाँ से आप फर्स्ट थ्री क्वेश्चन कर सकते हो, फर्स्ट थ्री क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट हैं, यहीं से आपके दो क्वेश्चन बन जाएंगे सिक्सटीन मार्क्स में, ठीक है। अगर आप नहीं करना चाहते तो फर्स्ट टू आप क्वेश्चन कर सकते हो, नहीं फर्स्ट नहीं, फर्स्ट एंड थर्ड क्वेश्चन आप कर सकते हो। यहाँ से आप दो क्वेश्चन कर लेना, यहीं से आपको एग्ज़ाम में मिल जाएंगे, ठीक है जी। ज़्यादा नहीं करना चाहते तो कम कर सकते हो। उसके बाद फोर्थ यूनिट है आपकी, फोर्थ यूनिट है अप्रोचेस टू करिकुलम डेवलपमेंट में सब्जेक्ट सेंटर्ड, लर्नर सेंटर्ड, ये दो इम्पोर्टेंट हैं। और लास्ट में आप कर सकते हो मॉडल्स ऑफ करिकुलम डेवलपमेंट, ये आप कर लीजिए। अगर मॉडल्स नहीं करना चाहते ना तो इसको स्किप करके ना ये चारों जो करिकुलम डिज़ाइनिंग है ये आप कर सकते हो, ठीक है। दोबारा से समझिए इसको, जैसे टू पार्ट्स में है ना, तो एक क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलेगा, एक क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलेगा, तो दोनों क्वेश्चन आपको यूनिट में दो क्वेश्चन मिलेंगे, एक तो सिक्सटीन मार्क का यहाँ से हो जाएगा, एक सिक्सटीन मार्क का यहाँ से हो जाएगा। तो आप इसको दोनों को ना करके सिर्फ आप एक कर लीजिए, या तो ये वाला कर लीजिए या तो ये वाला कर लीजिए, ठीक है। मैं कहूँगी आप ये वाला कर लीजिए, ऊपर वाला, यहाँ से आपको सिक्सटीन मार्क का क्वेश्चन आपको आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। या तो आपका यूनिट वाइज हो जाए या आपके एनी फाइव क्वेश्चन हो, एनी फोर क्वेश्चन हो, उसी के हिसाब से मैंने आपको सिलेबस बता दिया है। यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको एग्जाम में करके आने हैं, मतलब तैयार करने हैं एग्जाम के लिए। तो आपसे ना किसी भी पैटर्न में एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले, यानी फोर क्वेश्चन हो, यानी फाइव क्वेश्चन हो, या फिर यूनिट वाइज क्वेश्चन हो, तो आपके यहाँ से क्वेश्चन आसानी से हो जाएंगे, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। उसके बाद हम बात करते हैं second paper learning and teaching. पहले ये फर्स्ट ईयर में होता था, अभी आपका सेकंड ईयर में हो गया है। ये भी आपका हंड्रेड मार्क्स का है, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ टू दो ही पेपर हैं जो कि आपके हंड्रेड मार्क्स के हैं। सो फर्स्ट है आपकी अंडरस्टैंडिंग लर्निंग। फर्स्ट क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है learning concept, nature, types of learning, factor influencing learning, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उसके बाद आपकी second unit, second second question बनेगा आपका यहाँ से लर्निंग स्ट्रेटेजी के ऊपर। तो फर्स्ट टू क्वेश्चन आप कर लीजिए, यहाँ से मस्ट हैं, इंपॉर्टेंट हैं। और अब अगर आपको ये लगता है कि नहीं दो क्वेश्चन से काम नहीं चलेगा तो लास्ट वाला कर लीजिए, बाकी आप फर्स्ट दो क्वेश्चन कर सकते हो, आपको यहाँ से एक क्वेश्चन सिक्सटीन मार्क्स में मिल जाएगा अगर यूनिट वाइज हुआ तो। चलिए उसके बाद सेकेंड यूनिट, सेकेंड यूनिट है आपकी लर्निंग पैराडिज्म। यहाँ पर आपको थ्योरी देखने को मिलेंगी। ये है आपकी ट्रायल एरर थ्योरी जो कि थोरनडाइक की है। थोरनडाइक की थ्योरी आपने उसमें भी पढ़ी है, आ, क्या कहते हैं, childhood and growing growing up में फर्स्ट ईयर में भी पढ़ी है, तो आपको ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ेगा। और पैवलव की थ्योरी है, क्लासिकल कंडीशनिंग की थ्योरी है, ओपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी है जो कि स्किनर की है। इसके concept, characteristics and educational implication, जहाँ पर भी थ्योरीज आ जाए ना यहाँ पर, यहाँ पर सभी के एजुकेशनल इम्प्लीकेशन आपको ज़रूर लिखने हैं, ठीक है। उसके बाद है वाइगोत्स्की एंड बंडूरा की थ्योरी, इसमें concept, nature and educational implication आपको करने हैं। तो सेकेंड यूनिट में तो सेकंड यूनिट में देखिए आप ये कर लीजिए थ्योरीज, क्योंकि यहाँ पर हैं ही थ्योरीज, जो आपकी सेकंड यूनिट है इसमें थ्योरीज हैं, तो आप कर सकते हो थोरनडाइक की, पैवलव की और आ, कहाँ गया स्किनर, ये रहा स्किनर। स्किनर की ये तीन थ्योरीज आप कर लीजिए, यहाँ से मस्ट हैं, यहीं से आपके हो सकते हैं। वैसे वाइगोत्स्की की और बंडूरा की बहुत ही इजी थ्योरी है, कोई मुश्किल नहीं है, नहीं तो आप तीन कर लीजिए, ये आपने की हुई है फर्स्ट ईयर में, ठीक है जी। तो तीन थ्योरीज आप कर लीजिए यहाँ से। उसके बाद है थर्ड यूनिट। थर्ड यूनिट है आपकी टीचिंग की, ठीक है। दो, दो यूनिट आपको मिलेंगी मोड उसकी टीचिंग की, दो यूनिट आपको मिलेंगी लर्निंग की, तो लर्निंग की हो चुकी हैं, अब दो आएंगी आपकी टीचिंग की। ये है आपका फर्स्ट, फर्स्ट क्वेश्चन है आपका टीचिंग का, concept, characteristics, features and level of teaching, most important है ये आपका। उसके बाद है सेकंड, सेकंड क्वेश्चन आपका रिलेटेड कंसेप्ट ऑफ टीचिंग, इसमें ट्रेनिंग है, कंडीशनिंग है, इंस्ट्रक्शंस हैं, इंडोक्ट्रिनेशन है, ये मैंने आपको करा रखे हैं सारे, ठीक है। फर्स्ट, सेकंड एंड लास्ट आप कर सकते हो। यहाँ पर आ गया आपका वाइगोत्स्की और ब्रूनर, तो फर्स्ट, सेकंड एंड लास्ट वाले क्वेश्चंस आप कर सकते हो, बीच का आप स्किप कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद है फोर्थ यूनिट। फोर्थ यूनिट में आपको फेजेस, मॉडल्स ऑफ टीचिंग देखने को मिलेंगे। फर्स्ट आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सिक्सटीन मार्क में आपको देखने को मिलेगा phases of teaching, pre active, interactive and post active, ये मैंने करा रखे हैं। उसके बाद है मॉडल ऑफ टीचिंग, जिसमें नीड एलिमेंट आपको देखने को मिलेंगे। बेसिक टीचिंग मॉडल जिसमें ग्लासर और आ, किसका है, ब्रूनर का है। कंसेप्ट अटेनमेंट मॉडल ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यही आप कर लीजिए। उसके बाद ब्रेन स्टॉर्मिंग ज़रूर करिएगा, ब्रेन स्टॉर्मिंग और रेमेडियल टीचिंग करना चाहो तो कर सकते हो, बाकी यहीं से आपका काम हो जाएगा, ठीक है। यही आपको करना है सिर्फ। मोस्टली तो फेसेस ऑफ टीचिंग तो फोर्थ यूनिट में आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद मॉडल आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें ग्लेसर का मॉडल हो गया और ब्रूनर का मॉडल हो गया, सिर्फ ये आप कर लीजिए, यही इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ठीक है। तो आप ना अपने सिलेबस में साथ साथ टिक करते चलिएगा। उसके बाद Assessment for learning, ये आपका फिफ्टी मार्क्स का है, पहले हंड्रेड मार्क्स का, एट, हाँ, हंड्रेड मार्क्स का होता था, अभी फिफ्टी मार्क्स का हो गया। जैसे फोर्टी मार्क्स का आपका थ्योरेटिकल है एंड टेन मार्क्स आपके इंटरनल है, तो ये कम हो गया है। तो चलिए सिलेबस देखेंगे इसका। फर्स्ट यूनिट है आपकी, फर्स्ट यूनिट का फर्स्ट टॉपिक है concept of measurement, assessment and evaluation and their ins inter relationship, तो ये आपका इम्पोर्टेंट है यहाँ से सिक्सटीन मार्क्स में। उसके बाद है नेक्स्ट ये है आपका Bloom taxonomy, revised Bloom taxonomy है और जो कि रिवाइज्ड की गई थी 2001 में, 2001 में, तो ये आपकी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। फर्स्ट एंड सेकंड जो क्वेश्चंस है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपका। उसके बाद लास्ट वाला है critical reviews of current evaluation practice, जिसमें फॉर्मेटिव एंड समेटिव इवैल्यूएशंस होगा। और लास्ट वाला है क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव और teacher as a facilitator in assessment for learning, ठीक है। दोबारा बता देती हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। एक तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका हो गया, सेकंड क्वेश्चन यहाँ से हो गया। देखिए यहाँ से तो एक क्वेश्चन आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा, ठीक है, या तो फर्स्ट वाला होगा या फिर आपकी रिवाइज्ड ब्लूम टैक्सोनॉमी होगी। तो सिक्सटीन मार्क का यहाँ से एक क्वेश्चन बन गया आपका। उसके बाद ये जो है ना critical reviews of current evaluation practice, यहाँ से दूसरा जो क्वेश्चन बनेगा वो फॉर्मेटिव एंड समेटिव इवैल्यूएशंस के ऊपर बनेगा। उसके बाद आपका लास्ट वाला है क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव के ऊपर बन सकता है, जैसे ये पार्ट्स में है ना तो इनको भी पार्ट्स में दे सकते हैं, ये एट मार्क्स का दे दिया, ये एट मार्क्स का दे दिया, उसके बाद ये वाला दे दिया, तो ये ऑप्शनल है। तो ठीक है, समझ में आ गया। एक क्वेश्चन ये वाला हो गया और दूसरा जो होता है ना ऑप्शनल वाला क्वेश्चन, और दूसरा होता है ना ऑप्शनल वाला क्वेश्चन, तो यहाँ से दूसरा ऑप्शन वाला क्वेश्चन हो सकता है। तो इस तरीके से आप इसको टिक करते चलेगा, ठीक है। अगर आपको बिल्कुल ही कुछ नहीं आता ना तो आप ये फर्स्ट दो क्वेश्चन आप यहाँ से कर सकते हो और ये लास्ट वाला ज़रूर करिएगा, मतलब फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन और समेटिव इवैल्यूएशन ज़रूर करिएगा, ठीक है, समझ गए। उसके बाद सेकंड यूनिट जिसमें आपको असेसमेंट प्रोसेस एंड टूल्स देखने को मिलेंगे, जिसका फर्स्ट ही इम्पोर्टेंट है meaning construction of process oriented tools हैं इसमें, जिसमें आपको देखने को मिलेगी observation schedule, checklist, rating scale, ठीक है। और यही इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ऑब्जर्वेशन शेड्यूल है, चेकलिस्ट है और रेटिंग स्केल है। उसके बाद नेक्स्ट आपका क्वेश्चन होगा पोर्टफोलियो असेसमेंट, जिसमें मीनिंग, स्कोप, यूज, डेवलपिंग और असेसिंग पोस्ट पोर्टफोलियो आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद है आपका next and last question role of role of feedback to stakeholder, student, parents and teacher, completely वाला कंप्लीट क्वेश्चन आपको ये देखने को मिलेगा, ठीक है। तो तीन ही क्वेश्चन है यहाँ से इम्पोर्टेंट, एक तो फर्स्ट वाला हो गया, उसके बाद पोर्टफोलियो है एंड लास्ट सेकंड वाला आपका क्वेश्चन हो गया role of feedback to stakeholders, ठीक। तो यही आपके इम्पोर्टेंट है इस सब्जेक्ट से। उसके बाद हम देखेंगे next creating an inclusive school, ये भी आपका फिफ्टी मार्क्स का है और जिसमें इंटरनल आपको फोर्टी मिलेंगे, सॉरी थ्योरी के आपके फोर्टी मिलेंगे एंड इंटरनल आपके होंगे टेन मार्क्स के। तो चलिए इसके भी देखते हैं, दो ही यूनिट होंगे इसमें।
सो फर्स्ट है आपका understanding difference concept, characteristics and types of various disabilities. इसमें क्या क्या होंगे, visual, hearing impairment, mental retardations और learning disabilities and multiple disabilities. ये इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ठीक है। पांच है ये, मैंने पांच दूसरे यूनिट जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जैसे सी आर एस यू है, Mdu है, डिक्रस्ट आई जी यू है, उनमें भी यही थी। ये पांचों ही आपके इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। Visual impairment, hearing impairment, mental retardation, learning disabilities and multiple disabilities. उसके बाद आपके इम्पोर्टेंट, उसके बाद इम्पोर्टेंट है concept, meaning and needs of inclusive education, principle of education. तो एक तो यहाँ से आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन मिलेगा। जो पांच मैंने आपको डिफ़िकल्टीज बताई है ना, जो डिसेबिलिटीज़ बताई है मैंने आपको, तो यहाँ से पांचों में से एक तो यहाँ से क्वेश्चन मिलेगा आपको। दूसरा हो सकता है कि ये वाला भी आपसे क्वेश्चन पूछ ले सिक्सटीन मार्क्स में। उसके बाद आपसे हो सकता है ये वाला क्वेश्चन पूछ लिया जाए, concept of inclusive schools, infrastructure and accessibility awareness and positive attitude towards disabilities, human resources, whole school approaches. तो यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे। देखिए एक तो आपको यहाँ से मिलेगा हंड्रेड परसेंट है। उसके बाद जो ऑप्शनल क्वेश्चन होगा ना, या तो आपको जो concept, meaning and needs of inclusive education है ये वाला आपसे क्वेश्चन पूछ लेंगे, या फिर कंसेप्ट ऑफ इंक्लूसिव स्कूल्स वाला जो है ये वाला यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेंगे। तो तीन पार्ट्स में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, तो तीनों में से सिक्सटीन मार्क के आपके क्वेश्चन या फिर ज़्यादा के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद है second unit, legal and policies के ऊपर डिपेंड है सारी की सारी, और ये बिल्कुल सेम है जैसे सेकंड यूनिट मैंने दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में कराई हुई थी ना, बिल्कुल सेम ही है। तो यहाँ पर जो आपका है सलमान का स्टेटमेंट है आपका इम्पोर्टेंट नाइनटीन नाइन्टी फोर, ठीक है, U N C R P D है। और उसके बाद है आपका P W D act nineteen ninety five, R C I act, R C I act है नाइनटीन नाइन्टी टू और R T act two thousand nine, education in the national policy of disabilities two thousand six, ये आपके यहाँ से इम्पोर्टेंट है। और ये मोस्टली ना पार्ट्स में पूछे जाते हैं, जैसे P W D act nineteen ninety five and R C I पूछ लिया आपसे पार्ट में, एट एट मार्क्स में पूछ लिया, तो इस तरीके से। और ये पार्ट्स में है ये वाली, अगर आपने वीडियो देखी हो ना वो वाली जो मैंने दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में बताए हुए थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, तो बिल्कुल सेम है ये। एक तो पार्ट यहाँ से बनेगा, एक तो सिक्सटीन मार्क का क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछा जाएगा, दूसरा सिक्सटीन मार्क का क्वेश्चन आपका यहाँ से पूछा जाएगा। तो एक पार्ट कर लीजिए, दोनों में आपको ज़्यादा प्रेशर भी नहीं पड़ेगा। या तो आप ये वाला कर सकते हो या फिर आप फर्स्ट वाला कर सकते हो। और इसमें आपका इम्पोर्टेंट है C C R Cs, D D R Cs and N G Os, ये आपके इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। तो अगर आपको पॉलिसीज़ याद करने में दिक्कत आ रही है, जो एक्ट हैं ये ज़्यादा याद करने में दिक्कत आ रही है, तो आप नीचे वाला कर सकते हो, ठीक है। ये आपको मैंने सारे करा रखे हैं, मैंने सेकंड यूनिट कंप्लीट करा रखी है आपकी, ठीक है। तो जो भी आपको अच्छी से आसान सी लगे ना वो आप कर लेना। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, I hope आप इसको समझ चुके होंगे। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे। नेक्स्ट जो है आपका इन्वायरमेंटल Education, ये भी आपका फिफ्टी मार्क्स में है। यहाँ से आपका फर्स्ट क्वेश्चन बनेगा concept characteristics and goals of environmental education, important है। Needs and scope environmental education, ये आपका कंप्लीट वन क्वेश्चन भी मिलाकर पूछ सकते हैं सिक्सटीन मार्क्स में, या फिर जैसे भी जो भी आपका बनेगा, ठीक है। उसके बाद है लास्ट वाला understanding pedagogy of environmental education at school for different level, यहाँ से ये ही तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके। चलिए सेकंड यूनिट देखेंगे, छोटी सी ही है। तो यहाँ से आपके मोस्टली मोस्टली जो क्वेश्चन बनेंगे चार ही बनते हैं, तो आप फर्स्ट टू क्वेश्चन कर सकते हो। Concept of sustainable development and sustainable development goals कर सकते हो। उसके बाद है needs of education for sustainable development goals, तो ये आप फर्स्ट दो कर लीजिए, काफ़ी रहेंगे आपके लिए, ठीक है। क्योंकि एक क्वेश्चन आपका यहाँ से होगा, दूसरा क्वेश्चन आपका यहाँ से होगा। अगर आप दूसरा क्वेश्चन करना चाहो तो ये वाला कर सकते हो, role of school and teacher in sustainable development, तो ये ही आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फर्स्ट यूनिट से भी हो गए और आपके सेकंड यूनिट से भी हो गए। चलिए नेक्स्ट देखेंगे स्कूल लीडरशिप एंड मैनेजमेंट, ये आपका सिक्स्थ पेपर है, ये भी आपका फिफ्टी मार्क्स में है। देखिए जिसमें जो यूनिट आपकी होती है ना, जिसमें ऐसे चार पांच ही टॉपिक होते हैं, तो फर्स्ट दो या तीन आप कर लीजिए यूनिट में से, वही आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन जाएंगे और वही आपके एग्जाम में भी पूछे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से बनेगी, फर्स्ट है concept of school culture organisation and leadership, तो यहाँ से भी आप कर सकते हो फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, तीन आप कर लीजिए टॉपिक, लास्ट के आप छोड़ सकते हो, इन्हीं में से आपको सिक्सटीन मार्क का क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद सेकंड यूनिट स्कूल मैनेजमेंट का है, इसी तरीके से आप यहाँ से भी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से देखेंगे कि क्या क्या क्वेश्चन है। Concept of significance of school management है, principle and techniques of school management है, ये दो आपके इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद है role of responsibility of principal and teacher in school management, तो यहाँ से आप तीन क्वेश्चन कर लीजिए, ठीक है। फर्स्ट सेकंड एंड लास्ट वाला क्वेश्चन आप यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। दो ही यूनिट हैं और दो ही यूनिट में भी आपके कम ही सिलेबस है, ज़्यादा सिलेबस आपका नहीं है। उसके बाद ये आपका भी ऑप्शनल पेपर है और ऑप्शनल पेपर जो भी आपने लिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग आप खुद ही कर लीजिए, क्योंकि ऑप्शनल पेपर का वर्क Education मैंने कभी पढ़ाया नहीं है और इसके अकॉर्डिंग जो भी आपका पेपर हो ना, जैसे आपने अगर ये सिलेक्ट किया हुआ है तो फर्स्ट थ्री कर लीजिए आप, आपके क्वेश्चन वहीं से आ जाएंगे। अगर फर्स्ट थ्री नहीं कर सकते तो first two and last two कर लीजिए, ठीक है।
चलिए उसके बाद है आपका paper gender school and society, ये मोस्टली स्टूडेंट्स के पास मिलेगा, ये बता देती हूँ। ये आपका फिफ्टी मार्क्स में है, ठीक है। चलिए फर्स्ट है आपका concept of gender issues and sorry issues of patriarchy, masculinity and femininity. तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा यहाँ से फर्स्ट सिक्सटीन मार्क्स में, ठीक है। पितृसत्तात्मक, पुरुषोत्व और स्त्रीत्व, इसमें इसके कंसेप्ट बताने और इसके क्या बताने हैं, इश्यूज बताने हैं आपको। उसके बाद है paradigm shift from from women studies to gender studies, तो यहाँ से आपका इम्पोर्टेंट बन सकता है नाइनटीन टू ट्वेंटी वन सेंचुरी, ठीक है। तो यहाँ से आप कर सकते हो। उसके बाद लास्ट सेकंड आप कर सकते हो gender identity, family, media, gender role of stereotype, ये आपका इम्पोर्टेंट। और लास्ट वाला आप कर सकते हो social construction of gender during late childhood and adolescence, तो ठीक है, ये फर्स्ट टू एंड लास्ट के टू वाले क्वेश्चंस आप यहाँ से कर सकते हो, मोस्ट इम्पोर्टेंट है यहाँ से ये। उसके बाद देखेंगे सेकेंड यूनिट, एक तो है आपका gender wise, gender stereotyping and empowerment, ये आपका इंपॉर्टेंट है यहाँ से सिक्सटीन मार्क्स में, ठीक है। सिक्सटीन मार्क्स में आपसे यहाँ से ये वाला पूछा जाएगा। उसके बाद है equity and equality, psychological and sociological perspective, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट एंड सेकंड आप यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद लास्ट वाला है gender inequality in school, school curriculum, text book, classroom process and student teacher interactions, ये आप कर सकते हो, ठीक है, जेंडर इनइक्वालिटी। तो यही आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस थे, यहाँ से आप इनको कर सकते हो, ठीक है। बाकी के जो भी आपका ऑप्शनल पेपर हो आप उसके अकॉर्डिंग कर लेना। और I hope सभी को आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस टिक मार्क हो गए होंगे। तो इसी के अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी है। और आपका नहीं पैटर्न पता आपको कि यानी फोर करने हैं, यानी फाइव करने हैं और यूनिट वाइज करने हैं, यूनिट में से एक क्वेश्चन करना है या फिर यूनिट सिस्टम है ही नहीं, तो सभी में ये जो मैंने क्वेश्चन बताए ना सभी के लिए कारगर साबित होंगे, ठीक है। या तो आपसे यूनिट वाइज करवा ले क्वेश्चन या फिर यूनिट हटा के कोई भी क्वेश्चन करवा ले, तो ये वाले क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यही आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। CBLU की तरफ से ये वाला सिलेबस मैंने आज कंप्लीट करा दिया है B.Ed 2nd year का। B.Ed 1st year का नेक्स्ट वीडियो में मैं डिस्कस करूंगी, तो वो वाली वीडियो भी आप ज़रूर देखिए। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा ताकि उनको भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल सके आपके एग्जाम से पहले, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें, घर पर रहें, सुरक्षित रहें और अपने एग्ज़ाम की तैयारी बहुत अच्छी रखें, ठीक है। और जैसे ही आपके पेपर ख़त्म होते हैं आप मुझे क्वेश्चन पेपर ज़रूर सेंड कर दें, या तो टेलीग्राम पर या फिर आप मुझे मेल भी कर सकते हो, ठीक है। ओके जी, तो चलते हैं फिर, मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.